गंदे से गंदे पुराने सिंक को नए जैसा बिल्कुल चमकदार बनाने के लिए आज मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल टिप्स शेयर करने वाली हूँ। हेलो एवरीवन, नमस्ते एंड वेलकम बैक. टाइम के साथ साथ हमारे जो किचन के सिंक होते हैं वो धीरे धीरे गंदे हो जाते हैं, उनकी शाइनिंग चली जाती है। ऐसे में इसे चमकाने के लिए और इसे बिल्कुल नए जैसा बनाने के लिए कुछ स्टेप्स का फॉलो, कुछ स्टेप्स हमें फॉलो करने होते हैं। तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा और कोई भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। देखिए यहाँ पे जो सिंक है मेरा वो काफ़ी गंदा हो गया था। काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी कि मैं इसे फिर से अच्छे से चमकाऊं, तो आज मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर करूं कि मैंने अपने सिंक को कैसे चमकाया है। सबसे पहले तो इसे हमें नॉर्मली जैसे हम डेली का बर्तन धुलने के बाद अपने सिंक को क्लीन करते हैं डिश वॉशर लगा करके, उस तरीके से हमें एक स्क्रब लेकर के अच्छे से क्लीन कर लेना है, जिससे कि जो भी ऊपरी गंदगी है वो क्लीन हो जाए और उसके बाद जो भी प्रोसेस हम करें वो हमारे सिंक पे पूरी अच्छी तरीके से इफ़ेक्ट करे। तो यहाँ मैंने नॉर्मल डिश वॉशर से अपने सिंक को अच्छे से क्लीन कर लिया है, पानी डाल के इसे अच्छे से क्लीन कर लूँगी। इसके बाद मैंने जो सबसे पहला स्टेप किया था वो है बेकिंग सोडा। मैंने यहाँ पे एक चम्मच के आसपास लिया है और पूरे के पूरे सिंक पे अच्छे से स्प्रिंकल कर दूँगी। अगर आपका टैप भी गंदा है तो वहाँ पे भी आप बेकिंग सोडा लगा सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे वाइट विनेगर लिया है और विनेगर को मैं इसी बेकिंग सोडा के ऊपर स्प्रे कर रही हूँ। आप स्प्रे बॉटल से भी कर सकते हैं, ऐसे भी आप थोड़ा थोड़ा सा सभी जगह पे स्प्रिंकल कर सकते हैं। देखिए कैसा रिएक्ट कर रहा है। इसके बाद हमें हाफ लेमन लेना है और अच्छे से इसे स्क्वीज़ कर देना है सभी जगहों पर, और इसी लेमन से हमें इस बेकिंग सोडा और विनेगर को लेकर के स्क्रबिंग करना है। आप देख सकते हैं, यहाँ देखिए मैं आपको स्क्रब करके दिखा रही हूँ कितना ही क्लीन होते जा रहा है, चमक इसमें धीरे धीरे शाइनिंग भी आ रही है, आप देख सकते हैं। साइड साइड में जो वाइट सीमेंट लगा रहता है वो भी इससे अच्छे से क्लीन हो जाता है इस प्रोसेस को करने से। और जहाँ भी गंदगी रहती है, नीचे के साइड में ज़्यादा गंदगी रहती है, तो वहाँ पे भी मैंने इसे इस, इसी लेमन से ही स्क्रब किया है। आप देख सकते हैं, ये देखिए कितनी बढ़िया शाइनिंग है, यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ। इसके बीच का जो ये जाली होता है इसे भी हम अच्छे से स्क्रब कर लेंगे, साफ़ कर लेंगे, क्योंकि टाइम के साथ साथ ये भी पीले पड़ जाते हैं। और एक ब्रश लेकर के और डिश वॉशर लगा करके मैं इसे अच्छे से रब कर लूँगी। ब्रश के हेल्प से ये बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। इसके साइड साइड का जो भी पोर्शन है, जहाँ भी गंदगी आपको नज़र आ रही है, उस पर आप स्प्रे कर लें। इसके बाद हमें नल को ऑन नहीं करना है, पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। और इसके बाद हमें लेना है गरम पानी।
गर्म
पानी डालने से क्या होगा कि सिंक पे जो चिकनाहट होती है वो सारी चीज़ें क्लीन हो जाएंगी और इसका ड्रेनेज भी क्लीन हो जाएगा। जो हमने बेकिंग सोडा विनेगर लगाया था वो गर्म पानी के साथ जब इसके ड्रेनेज में जाएगा तो इसका जो अंदर का ड्रेनेज है वो भी क्लीन हो जाता है अच्छी तरीके से।
तो पानी।
पानी स्प्रे कर दिया है। अब मैं यहाँ पे नल ओपन करके और एक छोटा सा स्क्रबर लेके अच्छी तरीके से इसे पूरा स्क्रब करके जो भी मैंने इस पर अप्लाई किया था वो सारी चीज़ों को मैं यहाँ से क्लीन कर लूँगी।
देखिए हमारा जो सिंक है काफ़ी क्लीन हो गया है। अब हम लास्ट स्टेप करेंगे, जिसमें मैंने एक पुराना सॉक्स लिया है, इसे अपने हाथों पे इस तरीके से पहन लिया है और हमें पूरे सिंक को रब करते हुए ड्राई करना है। पानी के दाग बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अच्छी तरीके से हमें इसे रब कर देना है और जैसे जैसे आप रब करेंगे आप देखेंगे कि आपका जो सिंक है उसमें चमक आ रही है, चमकदार बन गया है आपका सिंक। और अच्छी तरीके से सॉक्स से ये होता है कि आपको कपड़ा लेके झंझट भी नहीं होता है, आप अपने हाथ पे लगा करके उसी के अकॉर्डिंग आप क्लीन कर सकते हैं। तो देखिए हमारा सिंक जो है आपके आंखों के सामने मैंने इसे कितने अच्छे तरीके से क्लीन किया है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इसी तरीके के यूज़फुल Home and kitchen से रिलेटेड Tips and hacks मैं आपके साथ टाइम टाइम पे शेयर करती रहती हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारा जो सिंक है वो नेचुरल लाइट में भी मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा सा चमक आ गया है। इसको मेंटेन रखने के लिए जब भी आप बर्तन धुलें तो आप एक बार अपने सिंक को ज़रूर क्लीन करें। ऐसे और भी किचन क्लीनिंग और kitchen tips and hacks के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।